Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JrTutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने का मोस्ट इंपॉर्टेंट Civics का वीडियो लेकर आ चुका हूं और आपको बताने में कोई मुझे खुशी हो रही है कि ये जो चैप्टर चलेगा हमारा Civics का 8 स्टैंडर्ड के लिए, ये इस चैप्टर, ये इस पूरे के पूरे सिलेबस का आखिरी वीडियो यानी आखिरी लेक्चर होने वाला है। लेकिन आखिरी चैप्टर हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन लेक्चर जो है शायद एक से दो हो सकते हैं, क्योंकि आज हमारा पहला लेक्चर है, इसके बाद शायद एक और दो लेक्चर आ जाएंगे इस चैप्टर के, तो वो आप लोग देख लेना कंटिन्यूअसली और पूरा का पूरा एंटायर सिलेबस आपका कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो आप लोग तैयार हो जाओ। लेकिन स्टार्ट करने से पहले कुछ एक दो लाइन में बोलना चाहूंगा आप लोग के लिए, क्योंकि यार मुझे बहुत, आ, जब मैं आखिरी पड़ाव पे जब आ जाता हूँ तो मुझे थोड़ा इमोशनल फील होने लगता है, क्योंकि मैं आप सबको एज ए सब्सक्राइबर नहीं देखता हूँ, मैं आप सबको मेरी फैमिली देखता हूँ। इसीलिए मैं हमेशा आपके लिए जब वर्ड्स यूज़ करता हूँ तो मैं जे आर फैमिली बोलता हूँ। ये आप जानते होंगे दोस्तों, जो मुझसे पहले से दो साल से कनेक्टेड है, हमको ऑलमोस्ट दो साल होने आया यूट्यूब पे, ठीक है, jrtutorials को दो साल होने आया, और ये दो साल में जिन्होंने मेरे साथ कनेक्शन बनाए रखा है, ठीक है, चाहे वो मेरे सोशल मीडिया अकाउंट इंस्टाग्राम के थ्रू हो, चाहे वो यूट्यूब के थ्रू हो, तो उनको पता होगा दोस्तों मैं हमेशा एक वर्ड यूज़ करता हूँ, जे आर फैमिली। हमारी जे आर की फैमिली एक, ठीक है, छः लाख की फैमिली है हमारी, और आप सभी ने हमें बहुत प्यार किया है, बहुत प्यार दिया है, तो उसके लिए बहुत बहुत दिल से शुक्रिया है आप सभी को। और इसीलिए मैं आपसे कहना चाहूँगा एक चीज़ कि आपने जिस प्रकार हमें पहले से डेढ़ दो साल पहले से प्यार दिया है, उसी प्रकार आगे भी प्यार देते रहना, क्योंकि आप लोग के लिए कंटेंट्स की कमी हम कभी नहीं होने देंगे। आज भले ही हमारा आखिरी चैप्टर पे हम आ चुके हैं, ठीक है ना, Civics के आखिरी चैप्टर पे आ चुके हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम आगे आगे आपको वीडियोस प्रोवाइड नहीं करेंगे। ऐसी ऐसी क्वालिटी के साथ वीडियोस आने वाली है आप लोगों के लिए। अभी तो आपका सिर्फ आठवीं है ना, अभी आठवीं के बाद नौवीं में जाओगे तो नौवीं के लिए मैं बता दूं यार, वीडियोस आपके लिए बहुत सारे पहले बना के रखा है हमने। नौवीं का वीडियोस पूरा अवेलेबल है, आठवीं का है, सातवीं का है, दसवीं का है, ग्यारहवीं का है, सबका वीडियोस पहले से प्रेजेंट है। जिसको जैसा पढ़ना है वो पढ़ सकता है, पूरा इंटायर सिलेबस, हर सब्जेक्ट, हर लेक्चर प्रेजेंट है, ठीक है। लेकिन उसके अलावा भी कई सारे इंपॉर्टेंट लाइफ लेसन्स, इंपॉर्टेंट चीजें आपको वो भी एनहांस क्वालिटी के साथ मिलने वाली है हमारे चैनल पे। एक धमाका होने वाला है विद इन सम टाइम हमारे एक चैनल पे, बहुत मजेदार होगा, आप लोग को मजा आएगा। तो आप बस इतना मैं मैसेज पहुंचाना चाहूंगा कि आप लोग बस हमारे साथ बने रहना कंटिन्यूअसली, और प्यार जो दिखाते आ रहे थे अब तक उससे कई ज्यादा प्यार की जरूरत है हमें, तो आगे भी ऐसे ही दिखाते रहना, ठीक है, क्लियर है। और आपने अभी तक मुझसे सोशली कनेक्ट नहीं किया तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना है, टेलीग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट कुछ भी इंपॉर्टेंट पीडीएफ और नोट्स वहां पे हम डाल डाल रहे हैं, तो वहां पे आप जा सकते हो, ठीक है, ओके। चलो, अब ये तो बात हो गई हमारे कुछ चीजों की। अब ये चैप्टर जो है किस बारे में है वो भी बता देता हूं आपको। तो चैप्टर जो है हमारा bureaucracy, और bureaucracy से हमें एक चीज याद आता है, what do you mean by bureaucracy? तो bureaucracy क्या होता है, हमारा जो यूनियन एग्जीक्यूटिव्स होते हैं, ठीक है ना, यूनियन एग्जीक्यूटिव एक रिस्पॉन्सिबिलिटी सौंपता है ताकि जो भी पब्लिक वेलफेयर के लिए काम हो, ठीक है ना, जो सिटीजन्स के लिए, आम जनता के लिए जो काम होगा वो bureaucracy संभालता है। अब ये bureaucracy डिराइव कैसे होता है तो वो मैं बताता हूं। हमने एक चीज पढ़ा था दोस्तों, हमारा जो भी पूरा सिस्टम है, हमारा जो सिस्टम है वो दो हिस्सों से चलता है। हमारा जो सिस्टम है, पहला जो हिस्सा होता है हमारे सिस्टम में वो होता है दोस्तों लेजिस्लेचर, ठीक है, और दूसरा जो होता है हमारा ये होता है एग्जीक्यूटिव, यूनियन एग्जीक्यूटिव, ठीक है ना, एग्जीक्यूटिव, ठीक है, ये हो गया। अब ये जो लेजिस्लेचर होता है इसके अंदर दो चीजें होती हैं मेन, क्या होती है, एक होती है लोकसभा, ठीक है, और दूसरी होती है राज्यसभा। और ये पूरा का पूरा इस प्रकार का जो एक्सप्लेनेशन था ये हमने ऑलरेडी प्रीवियस चैप्टर्स यानी दो से तीन चैप्टर पहले जो हमने एक, एक लेसन पढ़ा था यूनियन एग्जीक्यूटिव का, उसमें पढ़ाया था पूरा, ठीक है। तो Lok Sabha and Rajya Sabha are the two main components of the legislature. लेकिन हमें बात करना है एग्जीक्यूटिव्स के, तो एग्जीक्यूटिव्स में कौन आता है, एग्जीक्यूटिव एग्जीक्यूटिव में आ जाते हैं प्राइम मिनिस्टर, ठीक है ना, प्राइम मिनिस्टर आ जाते हैं एंड काउंसिल ऑफ मिनिस्टर आ जाते हैं। और यही काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के अंडर में जो चीज होता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, bureaucracy बोलते हैं, bureaucracy बोलते हैं, जो हमारे सिटीजन्स के लिए वेलफेयर का काम करते हैं, जो अलग अलग रिस्पॉन्सिबिलिटीज को निभाते हैं, पब्लिक सिटीजन्स हायर करते हैं, पब्लिक ऑफिसर्स होते हैं उसमें, और ये सब मिला के हमारा एक सिस्टम को जो है वो रन करते हैं। तो जैसे कि आप जानते हो हर एक का एक अपना अपना रोल होता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर बात करें, जो हमारे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होते हैं, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, आईएएस ऑफिसर। आईएएस ऑफिसर बनने के बाद आपको एक डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर का पोस्ट दिया जाता है, ठीक है। तो वो जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर का जो पोस्ट होता है वो ऑर्डर क्या कर सकते हैं, उनके हाथ में ऑर्डर से अगर कोई कर्फ्यू वगैरह लगाना है समझ लो, तो कर्फ्यू लगाने का जो ऑर्डर है डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के पास रहता है। मैं मेन मेन बता रहा हूँ, इसके अलावा कई सारे तो होते ही हैं, कई सारे तो होते ही हैं, लेकिन डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर कर्फ्यू लगा सकते हैं। फिर एक आपको पता है हमारा म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन होता है, जैसे मुंबई में है तो मुंबई में म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को बोला जाता है बीएमसी, बृहन मुंबई म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन बोलते हैं हम लोग हमारे मुंबई के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे नॉर्मली ये जो बीएमसी के जो कमिश्नर होते हैं, जो कमिश्नर के पोस्ट पे बैठे होते हैं, वो बजट अनाउंस कर सकते हैं, उनके पास ये पावर होती है, बजट अनाउंस करने की पावर होती है। उसके अलावा बात करें यहाँ पे फाइनेंस सेक्रेटरीज होते हैं, ठीक है ना, उसके अलावा डिविजनल कमिश्नर होते हैं जो कि नॉर्मली रेवेन्यू कलेक्शन को देख सकते हैं। तो ऐसे कई सारे पब्लिक सर्वेंट्स, पब्लिक ऑफिसर्स होते हैं इस bureaucracy के अंदर, जो कि पब्लिक वेलफेयर, पब्लिक सिटीजन्स जो होते हैं नॉर्मली उनके लिए काम करते हैं, ठीक है। अब यहां पे अगर हम बात करें कि ये जो पर्टिकुलर चैप्टर है हमारा bureaucracy, इसमें हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं बेसिक तौर पे कि ये जितने भी चीजें होती है, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर हो, म्युनिसिपल कमिश्नर हो, फाइनेंस सेक्रेटरी हो, डिविजनल कमिश्नर हो, ये सभी लोग क्या होते हैं, सिविल सर्वेंट्स होते हैं। मतलब सिविल सर्वेंट, सर्वेंट मतलब होता है नौकर, यानी सरकारी नौकर होते हैं इन शॉर्ट। जैसे हम लोग बात करते हैं ना कि मुझे आईएएस ऑफिसर बनना है, तो आईएएस ऑफिसर बनना है मतलब ये बहुत बड़ा पोस्ट है, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में हम काम कर रहे हैं, लेकिन हम किसके लिए काम कर रहे हैं, हम सरकार के लिए काम कर रहे हैं, तो हम सरकारी नौकर हो गए एक तरीके से। जब भी देखो कोई भी इंसान किसी के लिए काम करता है तो नौकर मतलब वो मत समझना कि गुलामी कर रहा है, नौकर इज डिफरेंट थिंग, ठीक है ना, वो वर्ड खाली नौकर बोला जाता है, ठीक है। नौकर ये जो वर्ड है ना, ये बहुत गलत तरीके से देखा जाता है। हमारे देश में यार 90% लोग काम करते हैं किसी के अंडर में, तो क्या वो नौकर है क्या? नहीं ना यार, वो तो अपना काम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं और उससे पैसे कमा रहे हैं, करेक्ट है। तो उसको नौकर, वो वर्ड को गलत मीनिंग से देखना वो गलत बात है।
ठीक है, वो अपना काम कर रहा है, उससे वो पैसे कमा रहे हैं। वैसे ही सिविल सर्वेंट्स में जो भी बड़े बड़े आईएएस ऑफिसर्स हो गए, आईपीएस अधिकारी हो गए, ये सभी लोग क्या होते हैं, ये भी सरकारी नौकर है, यानी सरकार के लिए काम कर रहे हैं ताकि सरकार पब्लिक के लिए अच्छे से काम कर पाए और इंसान जो होगा, जो आम जनता, आम नागरिक जो होगी, वो सरकार के भरोसे रहे और सरकार उनके लिए कुछ अच्छा काम कर पाए, ये सब चीजें होती है। तो ये पूरा गवर्नमेंट इस प्रकार से रन होता है। वही अगर बात करें ये चैप्टर में हम लोग को पता चलेगा कि यूनियन एग्जीक्यूटिव जो होता है, ठीक है, तो यूनियन एग्जीक्यूटिव की अगर बात करें तो इसमें प्राइम मिनिस्टर्स होते हैं और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं। What do you mean by council of minister? Council of ministers में हर एक टाइप के पोस्ट होते हैं मिनिस्टर के अंदर। जैसे एक मेन हेड कौन हुआ, प्राइम मिनिस्टर, लेकिन उनके अंदर में बहुत सारे मिनिस्टर्स होते हैं। यूनियन मिनिस्टर होता है, ठीक है ना, एविएशन मिनिस्टर्स होता है, रेलवे मिनिस्टर्स होता है, फाइनेंस मिनिस्टर होता है, स्पोर्ट्स मिनिस्टर होता है, ठीक है ना, एडमिनिस्ट्रेटिव समथिंग इस प्रकार का, टेलीकम्युनिकेशन मिनिस्टर्स होते हैं। तो ऐसे कई सारे प्रकार के मिनिस्टर्स होते हैं और वो हर प्रकार के मिनिस्टर्स का एक अपना अपना डिपार्टमेंट होता है जो उनको संभालना होता है। और उन डिपार्टमेंट के अंदर ऐसे कई सारे बड़े बड़े आईएएस ऑफिसर्स होते हैं और स्टेट के हिसाब से आईपीएस ऑफिसर्स होते हैं। ऐसे कई सारे बड़े बड़े लोग उसके अंडर में काम करते हैं ताकि जो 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 स्टेट जो भी स्टेट होगा या फिर पूरा इंडिया होगा वो सब प्रॉपर तरीके से मैनेज हो पाए। और यही चीज होता है bureaucracy. तो bureaucracy क्या है? इज द एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम, ठीक है ना। bureaucracy क्या है? ये एक एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम है, ये चीज ध्यान में रखना। क्या है ये? एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम है जिसके अंडर में ये सभी लोग होते हैं। ओके, अब मेन कुछ फंक्शंस की अगर मैं बात करें, यानी कि अगर हम बात करें कि हमारे कंट्री में जो गवर्नमेंट होते हैं इसके जो टाइप्स ऑफ फंक्शंस होते हैं ना गवर्नमेंट के या फिर bureaucracy जो रन करते हैं उसके फंक्शंस क्या-क्या हो सकते हैं, ये हम लोग थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं यहाँ पे। तो मेन फंक्शंस की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला फंक्शंस आपको क्या लगता है? सबसे पहले यही होता है कि जो पब्लिक होते हैं उनके भलाई के बारे में सोचना, उनके लिए कुछ चीजें लेकर आना। जैसे एग्जांपल के तौर पे बात करें, उनके सबसे ज्यादा मेन जो लोगों के बारे में सोचा जा सकता है वो ये होता है ताकि हमारा कंट्री सुरक्षित रहे, टू डिफेंड द कंट्री. अगर आप एक देश में रहते हो, अपने देशवासियों की सेवा करना चाहते हो और अपनी देशवासियों को सुरक्षित रखना चाहते हो, तो सबसे ज्यादा जरूरी काम होता है हमारे देश को ही डिफेंड करना। क्योंकि आप इमेजिन कर सकते हो, ठीक है ना, बहुत सारे जगह वॉर जैसे सिचुएशन चल रहे हैं, आप जानते हैं बहुत सारी जगह नहीं, एक ही जगह चल रहा है। मैं बात कर रहा हूं यूक्रेन एंड रशिया की, लेकिन इसके बारे में बात नहीं करूंगा, एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूं। यानी बहुत सारे अलग अलग कंट्रीज है जो डोमिनेट करना चाहती है। तो अगर हमारी कंट्री इतनी कैपेबल नहीं है कि कोई दूसरे के अटैक से हम अपने आप को बचा सके, हम अपनी जनता को बता, बचा सके, तो कहीं ना कहीं हमको फिर किसी के अंडर में ही जाना पड़ जाएगा, ठीक है ना, हमको दबा दिया जाएगा, हम गुलाम बन जाएंगे फिर से। तो ऐसा ना हो, इसीलिए सबसे ज्यादा जरूरी हमारे लिए क्या होता है, हमारी कंट्री को बचाना। और इसीलिए हमारे देश में आर्मी, नेवी और एयरफोर्स को है बहुत ज्यादा वैल्यू दिया जाता है और बहुत ज्यादा गवर्नमेंट इन डिफेंस सिस्टम के अंदर पैसा खर्च करती है, सो दैट हमारे जो पॉलिटिकल सिस्टम है वो मजबूत रहे और साथ ही में जो हमारा डिफेंस सिस्टम रहे वो भी मजबूत रहे, ताकि दुनिया देखे कि यस, इंडिया भी कमजोर नहीं है, इंडिया भी बहुत शक्तिशाली देश है और इससे मुकाबला करना कोई बच्चों वाली बात नहीं है। तो ये पावर और ये संदेश देना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है, इसीलिए हमारे कंट्री को डिफेंड करना, साथ ही में कुछ एग्रेशन वाले लोग से बचाना, ठीक है ना, कुछ इंटरनल थ्रेट से बचाना, क्योंकि अंदर भी बहुत सारे लोग होते हैं, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि अंदर के लोग ही बहुत नुकसान पहुंचा देते हैं, तो अंदर के लोग, अंदर के जो इंटरनल सिक्योरिटी, इंटरनल थ्रेट्स जो होते हैं उसको भी मैनेज करना, ये सब किसके अंदर आ जाता है, bureaucracy के अंदर आ जाता है, सिस्टम के अंदर आ जाता है, गवर्नमेंट के काम के अंदर आ जाता है। साथ ही में प्रोवाइड करना बहुत सारे सर्विसेज सिटीजन्स को, अलग-अलग टाइप के सर्विसेज जो होते हैं हमारे डे टू डे लाइफ के लिए, डेली लीव्स के लिए, ठीक है, सोसाइटीज के हिसाब से ये सब चीज़ देना, ये भी गवर्नमेंट का काम होता है, ये भी सिटीजन्स का ही काम होता है। जैसे एग्जांपल के तौर पे bus facilities, road railway facility, aeroplane facilities, ये सब कौन देखता है, मैनेज कौन करता है? ये गवर्नमेंट ही तो मैनेज करती है ना, कोई पब्लिक, कोई इंसान नहीं है ना, कोई अंबानी का है चलो यार मुझे आ, नहीं मन कर रहा है मैंने बंद करा दिया एयरलाइन, ऐसा तो होगा नहीं, ठीक है ना। तो ये पब्लिक वेलफेयर में आ जाता है, पब्लिक मतलब गवर्नमेंट, तो public is directly connected to government. हमें इस प्रकार की कोई भी तकलीफ होती है तो हम गवर्नमेंट के पास जाते हैं, मतलब सबसे पहले हम स्टेट के लेवल पे जाते हैं, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के पास जाते हैं, अधिकारी के पास जाते हैं, वो अपने ऊपर की पोस्ट वाले से बात करेगा, वो अपने ऊपर वाले से पहुंचता है, और इस प्रकार बड़े बड़े लेवल तक ये बात पहुंचती है, तब जाके सॉल्यूशन निकलता है। तो ये सब चीजें जो है वो कनेक्टेड है, ठीक है। फिर आर्म फोर्सेस जो होते हैं, यानी कि जो हथियारबंद जो फोर्स है हमारे, जैसे आर्मी हो गए, नेवी नेवी हो गए, ये सब के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है मेंटेन करना, ठीक है। और साथ ही में हमारा जो एक और फंक्शन आ जाता है एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को देखना, ठीक है। और इसीलिए सिविल सर्विस हमारे इंडिया में बहुत ज़्यादा डिमांडेबल है। सिविल सर्विस जो होता है, सिविल सर्विस में जैसे कि आ जाते हैं, सबसे बड़ा पोस्ट होता है आईएएस का, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस। इसीलिए बड़े बड़े लोग क्या करते हैं, आईएएस एग्जाम देते हैं। उसके बाद police system, Indian police service का, तो इसके बाद आईपीएस आ जाता है, फिर आईआरएस है, रेवेन्यू सिस्टम हो गया, इंडियन फॉरेन सर्विस हो गया, आईएफएस हो गया। इस प्रकार से कई सारे सिविल सर्विस होते हैं और ये सिविल सर्विसेज के एग्जाम होते हैं ताकि कोई भी इंसान जो है वो कैपेबल रहे सबसे पहले, क्योंकि अगर इसका एग्जाम लिया जा रहा है, आप आठवीं में हो तो आपको आठवीं में आठवीं से नौवीं में पास होने के लिए आपको एक एग्जाम पास करना पड़ेगा फाइनल का आपके, तो आठवीं में फाइनल एग्जाम पास करोगे तभी तो नौवीं में जाओगे ना, यानी कि एक क्राइटेरिया होना चाहिए। तो सेम उसी प्रकार अगर आपको इस पोजीशन पर बैठना है, बड़े बड़े अधिकारी लोग के साथ बैठना है, मिनिस्टर लोग के साथ बैठना है, मतलब एक आई ए एस अधिकारी, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर या फिर उससे भी एक सबसे टॉप लेवल का जो पोस्ट होता है पर्सनल सेक्रेटरी बनना, इस प्रकार की जो चीजें होती है ना, वहां तक पहुंचना है तो आपको एक एग्जाम क्लियर करना पड़ेगा। तो इसीलिए आईएएस, आईपीएस यानी यूपीएससी के थ्रू ये सिविल सर्विसेज के एग्जाम हमारे देश में कंडक्ट करवाए जाते हैं और अभी से नहीं पचासों साल से कंडक्ट हो रहे हैं, ताकि जो टैलेंटेड बंदा होगा, बंदी होगी, जो भी होगी, वहां पे जाके वो सेटल हो सकते हैं और वहां पे जाके वो अपना जिम्मेदारी जो है निभा सकते हैं और इन शॉर्ट हमारे देश की गवर्नमेंट को हेल्प कर सकते हैं अपने काम करने के लिए, ठीक है। और साथ ही मैं बता दूं, इसीलिए जो सिविल सर्विसेज से रिलेटेड ये सब चीजें होती है ना, इसीलिए इसको bureaucracy कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Bureaucracy किया जाता है। तो पार्लियामेंट्री की अगर मैं बात करूं, यहाँ पे पार्लियामेंट डेमोक्रेसी की बात करूं, तो जो भी आम जनता होते हैं वही सिलेक्ट करके लाते हैं ना कैंडिडेट्स को, क्योंकि अगर कोई एक पर्टिकुलर मिनिस्टर बैठा है उस पोजीशन में तो उसको सिलेक्ट कौन किया है? हमने, क्योंकि हमने वोट किया है उसके लिए। तो हमारे पास ऑप्शंस था, हमारे पास दो से तीन कैंडिडेट थे, हमने वोटिंग किया जाके हाँ ये लो, इसको बनाओ, इसको बनाओ। तो इस प्रकार से जो भी ये bureaucracy के अंदर जो लोग होते हैं, that is the indirectly elected by the people of citizen of India, इस प्रकार से चीजें होती है वहां पे।
और हर एक डिपार्टमेंट के जो मिनिस्टर्स होते हैं उसका एक पर्टिकुलर पॉलिटिकल हेड भी होता है, हर एक, एक डिपार्टमेंट का हेड होता है। जैसे मैंने बात किया ना कि समझ लो एक रेलवे डिपार्टमेंट, तो रेलवे डिपार्टमेंट का सबसे हेड कौन रहेगा, रेलवे मिनिस्टर, उसके अंडर में बहुत सारे लोग आ जाएंगे, ठीक है ना। तो इस प्रकार से पॉलिटिकल हेड होता है उसका, और ताकि जितने भी काम हो सके वो स्मूथली हो सके और हर एक को वो रिपोर्ट दे सके, ताकि प्रॉपर तरीके से चीज़ें मैनेज हो पाए। और जो मिनिस्टर्स होते हैं, ठीक है ना, वो भले ही उस चीज़ में एक्सपर्ट नहीं रहेंगे तो भी चलेगा, मतलब ऐसा जरूरी नहीं है कि समझ लो कोई रेलवे मिनिस्टर है तो जरूरी नहीं है कि वो रेलवे में उसने पचास साल काम किया है, उसको एक्सपीरियंस है उतना, तब जाके वो रेलवे मिनिस्टर बनेगा। ऐसा कोई मैंडेटरी नहीं है, क्योंकि हमारा कानून, हमारे देश का संविधान ये सब चीज़ की परमिशन नहीं देता। आप कोई भी फील्ड के हो चलेगा, आप कोई भी मिनिस्टर बन सकते हो, लेकिन आपको एटलीस्ट थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए, और नॉलेज तो चलो बाद में भी आ जाता है, सही बात है कि नहीं। बस पॉलिटिकल कनेक्शन होने चाहिए और वोट पड़ने चाहिए, हमारे देश में तो ऐसा ही होता है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से चीज़ें होती है। और जो नॉर्मली बहुत सारे सेक्रेटरीज बनते हैं तो उसको अपॉइंट किया जाता है अलग अलग सिविल सर्विस के एग्जाम्स के थ्रू। जैसे प्राइम मिनिस्टर्स होते हैं तो प्राइम मिनिस्टर के बाजू में उसका एक पर्सनल सेक्रेटरी होता है जो कि हर एक चीज़ बताता है, ठीक है ना, कि आपको ऐसा करना चाहिए, जो जो एक समझ पर्सनल असिस्टेंट टाइप। तो उसके लिए भी मतलब आपको आईएएस एग्जाम क्रैक करके बीस पच्चीस साल एक्सपीरियंस लेना पड़ेगा, तब जाके उस पोजीशन में बैठोगे। तो ऐसे बड़े बड़े चीज़ों पे आपका फोकस होना चाहिए। और उम्मीद करता हूँ यार कि मुझे ऐसा लगता है कि यार हमारे जो बच्चे हैं यहाँ पे, आप लोग जो मेरी जेआर फैमिली के जो दोस्त हो ना, आप लोग आप लोग बहुत टैलेंटेड बच्चे हो, और मुझे पूरा यकीन है कि मेरा जो मकसद है आप लोग के लिए, इसीलिए मैंने जो मेरा दूसरा चैनल है जे आर टॉक्स बना के रखा है, ताकि आपको मैं कुछ ऐसे ही वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन उस चैनल के थ्रू प्रोवाइड कर सकूं। जिन लोगों को नहीं पता है तो मेरा ये सेकंड चैनल है जे आर टॉक्स, चले जाना, विजिट करना, वीडियो सेक्शन को स्क्रॉल करना। बहुत कम वीडियो डालता हूं लेकिन बहुत इफेक्टिव होते हैं, जाके देख लेना, आपको मजा आएगा। आईएएस कैसे बने, आईपीएस कैसे बने, ऐसे वीडियोस हमने जे आर टॉक्स पे बनाए हुए हैं डीप में। और भी ज्यादा डीप में चाहिए तो फिर से मुझे कमेंट कर देना, मैं और वीडियोस बना दूंगा, उस पर कोई परेशानी नहीं होगी मुझे। लेकिन हमने आपके लिए बहुत सारा चीजें सोच रखा है कि आपको उस लेवल तक पहुंचाना है। और मैं जैसा मैं बोल रहा था कि मुझे पूरा यकीन है कि मेरे जेआर फैमिली में से कोई ना कोई बंदा आईएएस ऑफिसर, आईपीएस जैसे पोजीशन पे बैठेगा जरूर जाके, मैं इतना गारंटी के साथ बोल सकता हूं, क्योंकि आप बहुत टैलेंटेड बच्चे हो, आप बहुत अच्छे से सब चीजों को समझते हो। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज समझ में आ गया होगा। तो अब ये जो इतने सारी चीजें जो हमने पढ़ी है, चाहे वो लेजिस्लेचर की बात की और एग्जीक्यूटिव में जो हमने prime minister, council of minister, bureaucracy क्या होता है, इसके फंक्शंस क्या होते हैं और क्या-क्या चीजें होती है, ये हमने पढ़ लिया। लेकिन इसके और भी बहुत सारी चीजें हैं, जैसे कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हो सकता है, ऐसे कई सारे और इंपॉर्टेंट चीजें जो है हमें पढ़ना है, लेकिन इसको आज हम नहीं पढ़ेंगे, इसको हम लोग फिर से क्या करेंगे, एक नए लेक्चर में लेकर आएंगे। तो आप लोग क्या करना, थोड़ा सा वेट कर लेना, मैं एक और लेक्चर बना दूंगा, लेक्चर नंबर टू, जिसमें हम बाकी के जो चीजें होंगे इस चैप्टर के अंदर वो हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इसी के साथ आज का ये जो वीडियो है दोस्तों मैं समाप्त करना चाहूंगा। Thank you so much for watching this video, और उम्मीद करता हूं कि आपको हर एक चीज अच्छे से समझ में आ गया होगा। लेक्चर नंबर टू के लिए वेट करना इस चैप्टर का, तो आपको मिल जाएगा। तो आज का वीडियो समाप्त होता है। प्लीज हमें कमेंट करके बताना आपको कि ये वीडियो कैसा लगा है, अपनी राय और सजेशंस हमें जरूर से देना। और अगर हमारा ये वीडियो आपको यूजफुल लगा है, पसंद आया दोस्तों, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, अपने रिलेटिव्स के साथ, बड़े छोटे कोई भी हो सबको शेयर कर सकते हो, क्योंकि ये इंफॉर्मेशन इन जनरल है, हर एक को पता होना चाहिए। तो please share to everyone. First time channel पे आए हो, अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना, तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड बाजू में उसके बेल आइकन होता है उसको भी प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में आपको कभी भी जो हम वीडियोस अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशन जो है मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.